हेलो बच्चों, स्वागत है आपका एक बार फिर से अपने YouTube channel O2ndigitaleducation पर। मैं संदीप नागर, आपका फिजिक्स टीचर। और बच्चों आज हम शुरू करेंगे Electric Field से रिलेटेड न्यूमेरिकल्स, जो हमारा चैप्टर ऑलरेडी रनिंग में है Electric Charge And Field। तो उसका जो Electric Field है उस टॉपिक पर आज हम अपने न्यूमेरिकल स्टार्ट करेंगे। तो चलते हैं बच्चों। पहला क्वेश्चन अगर आप देखते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये है आपका कि आपके पास टू पॉइंट चार्ज, हमारे पास यहाँ पे दो पॉइंट चार्ज हैं, Q1 है और एक बच्चों ये है Q2। ये थोड़ा मिसप्रिंट है, ये क्या है बच्चों यहाँ पे Q2। अब इन दोनों की जो वैल्यू है, इन दोनों की वैल्यू है, Q1 की भी वैल्यू क्या है, 10 की पावर माइनस के एट कूलाम है, और इसकी वैल्यू माइनस टेन की पावर माइनस के एट कूलाम है, ठीक है। Are placed 0.1 metre apart, तो calculate the electric fields at point A, B and C so in the figure. ये आपको जो डायग्राम दिया हुआ है बच्चों, ये एक एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, करते हैं शुरू। बेसिकली हमको Electric Field निकालना है। ये जो डायग्राम हमें दिया गया है इसमें हमको पॉइंट ए पर, पॉइंट बी पर और पॉइंट सी पर, इन तीनों पॉइंटों पर हमको यहाँ Electric Field कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले हम करते हैं पॉइंट ए पर, फोर पॉइंट ए। सबसे पहले अगर हम इस पॉइंट ए के लिए देखते हैं, हम पॉइंट ए पर Electric Field निकालेंगे। तो पॉइंट ए पर Electric Field के लिए अगर आप ये देखें कि ये जो पॉजिटिव चार्ज है हमारा जो Q1 है और ये हमारा Q2 है, इसमें अगर हम ये देखते हैं, जब हम यहाँ Electric Field की बात करेंगे तो पॉइंट ए पर Electric Field एक तो आपका इस पॉजिटिव चार्ज Q1 की वजह से आएगा, एक आपका Q2 की वजह से आएगा। तो सबसे पहले अगर हम Electric Field निकालते हैं due to positive Q charge, electric field due to Q1, अगर आप Q1 से देखते हैं तो आपका E1 is equal to one upon four pi epsilon zero और Q1 upon R one square. ठीक है, आर वन क्या होगा, ये हमारा चार्ज है, ये हमारा पॉइंट ए है, तो आर वन होगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव। अगर हम इसे कैलकुलेट करें तो नाइन मल्टीप्लाई टेन की पावर नाइन, क्यू वन की वैल्यू क्या होगी, टेन की पावर माइनस के एट, आर क्या हुआ ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव का स्क्वायर, ये आ गया जी। तो अगर अब हम इसको देखते हैं, नाइन, ये टेन की पावर माइनस एट है और ये प्लस का नाइन, तो यहाँ से क्या बचा बच्चों, टेन बचा, और ये आ गया zero point zero zero two five. अगर मैं ये पॉइंट हटाऊं यहाँ से तो टेन की पावर क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा जी। ठीक है, तो आप इसे क्या लिख सकते हैं, नाइन्टी अपॉन ट्वेंटी फाइव और टेन की पावर फोर न्यूटन पर कूलाम। अब अगर नाइन्टी में आप ये डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, थ्री पॉइंट कितना आएगा ये भाई, ट्वेंटी फाइव का डिवाइड आप जब नाइन्टी में करेंगे तो ये सेवेंटी फाइव आया, और यहाँ से कितना बचा आपका फिफ्टीन, और ये थ्री पॉइंट सिक्स टेन की पावर फोर न्यूटन पर कूलाम। सिमिलरली आप क्या काम करेंगे, इस क्यू टू चार्ज के लिए हम निकालेंगे। ठीक है, तो कैसे, सिमिलरली फोर चार्ज Q2, अगर आप Q2 के लिए निकालते हैं तो यह आएगा आपका E two is equal to one upon four pi epsilon zero और Q two upon R two square, R two आएगी, ये डिस्टेंस आपकी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव ही है। तो आप जब इसको सॉल्व करेंगे सारी वैल्यू आपकी सेम रहेंगी बच्चों, क्योंकि ये भी नाइन मल्टीप्लाई टेन की पावर नाइन आपका रहेगा, ये आपका टेन की पावर माइनस के एट रहेगा, और ये आपका ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव का होल स्क्वायर रहेगा। तो सॉल्व करने पर ये भी थ्री पॉइंट सिक्स टेन की पावर फोर न्यूटन पर कूलाम ही आएगा। तो जो नेट Electric Field होगा पॉइंट ए पर वो क्या होगा, नेट Electric Field, तो नेट Electric Field क्या होगा, E A is equal to E one plus E two. तो आपका, अ, थ्री पॉइंट सिक्स टेन की power four plus three point six multiply by ten की पावर फोर, तो ये आ जाएगा seven point two multiply ten की पावर फोर न्यूटन पर कूलाम। तो <clears throat> हमने बच्चों एक पॉइंट पर हमने क्या किया, Electric Field यहाँ पे फाइंड आउट कर लिया, ठीक है। अब अगर हम दूसरे पॉइंट की बात करते हैं, अगर ये पॉइंट ए पे हमने निकाला, अब अगर हम पॉइंट बी को लेकर के चलते हैं, ये है पॉइंट बी हमारा, ठीक है। तो पॉइंट बी के लिए क्या होगा, ई वन तो रहेगा आपका सेम ही क्योंकि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव ही है, लेकिन हमारा ये ई टू चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो पॉइंट बी के लिए करते हैं फोर पॉइंट बी। अब अगर हम पॉइंट बी को लेकर के चलते हैं तो अब मैं ज़्यादा वर्डों में ना लिख करके डायरेक्ट थोड़ा सा मैं करूँगा बच्चों कि चार्ज Q1 के लिए जब आप Electric Field निकालेंगे तो Q1 के लिए तो आएगा सेम आपका E one is equal to one upon four pi epsilon zero, और वो जो चार्ज है आपका टेन की पावर माइनस के एट और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव का होल स्क्वायर। और जब आप इसे सॉल्व करेंगे पीछे की तरह ही तो थ्री पॉइंट सिक्स टेन की पावर फोर न्यूटन पर कूलाम ही आ जाएगा। लेकिन अब जब आप ई टू यहाँ से निकालेंगे यानी क्यू टू चार्ज के लिए, तो one upon four pi epsilon zero ten की पावर माइनस एट, ये क्या होगा zero point zero five plus zero point zero five plus zero point zero five यानी कि ज़ीरो पॉइंट वन फाइव का होल स्क्वायर यहाँ पे आएगा। तो नाइन मल्टीप्लाई टेन की power nine, one upon four pi epsilon zero की वैल्यू पुट कर लिया हमने, टेन की पावर माइनस के एट, और ये आ जाएगा zero point zero two two five, ठीक है। इसका पॉइंट हटा लीजिए, कितना आएगा टेन की पावर फोर, तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ आएगा आपका, अ, अगर आप देखते हैं तो टेन टेन की पावर फाइव ये हो जाएगा हमारा नाइन्टी, टेन की पावर फोर अपॉन two hundred twenty five, ठीक है। इसको हम आप और ज़्यादा क्या कर सकते हो, आप इसे ऐसे भी लिख सकते हो नाइन हंड्रेड, ठीक है, या फिर जनरली आप इसमें से क्या काम करेंगे, नाइन हंड्रेड में अगर आप डिवाइड करते हैं टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव का तो कितनी बार जाएगा अप्रोक्सीमेट में अगर आप देखते हैं तो ये जाएगा आपका फोर टाइम। यहाँ अगर आप देखें भाई 900 तो ये 10 की पावर क्या रहेगा यहाँ पे थ्री हो जाएगा, और 225 से जब आप इसे क्या करेंगे डिवाइड करेंगे तो ये फोर टाइम जाएगा। तो आप इसे लिख सकते हैं फोर मल्टीप्लाई टेन की पावर थ्री न्यूटन पर कूलाम, या फिर आप इसे लिख सकते हैं 0.4 और टेन की पावर फोर, 0.4 और टेन की पावर फोर न्यूटन पर कूलाम। तो फिर पॉइंट बी पर Electric Field क्या होगा? अगर आप अब यहाँ पे देखें तो ये दोनों फील्ड एक दूसरे से क्या होंगे, अपोजिट डायरेक्शन में होंगे। तो जब ये अपोजिट डायरेक्शन में होंगे तो आपका E1 one minus E two, E one की वैल्यू क्या है थ्री पॉइंट सिक्स टेन की power four minus zero point four ten की पावर फोर, तो ये आ जाएगा थ्री पॉइंट टू टेन की पावर फोर न्यूटन पर कूलाम। ये आ गया आपका पॉइंट बी पर। अब हमारा बच्चों एक पॉइंट और बचा है, पॉइंट सी पर हमें और कैलकुलेट करना है। तो जो हम पॉइंट सी के लिए निकालेंगे, पॉइंट ए के लिए हमारा आ गया है क्योंकि पॉइंट ए पर दोनों चार्जेस से जो Electric Field था वो सेम डायरेक्शन में था, इसलिए प्लस हो गया, यहाँ अपोजिट में हो गया तो माइनस हो गया। अब हम पॉइंट सी के लिए निकालेंगे, तो जब आप पॉइंट सी के लिए इसे सॉल्व करेंगे फोर पॉइंट सी, अब अगर हम पॉइंट सी की बात करते हैं तो पॉइंट सी अगर आप देखते हैं दोनों चार्जेस से बिल्कुल एक फिक्स डिस्टेंस पर है, यानी अगर आप देखें तो ये भी 0.1 है इस वाले चार्ज से भी और इस वाले चार्ज से भी। तो पॉइंट सी के लिए आपका जो E1 E2 है दोनों का क्या आएगा, सेम आएगा।
फोर पॉइंट सी के लिए आपका E1 और आपका E2 दोनों की वैल्यू क्या होगी? सेम, और वो होगी आपका one upon four pi epsilon zero ten की पावर माइनस एट और ज़ीरो पॉइंट वन का होल स्क्वायर, यानी कि नाइन मल्टीप्लाई टेन की पावर नाइन, टेन की पावर माइनस एट और ये zero point zero one, point हटाएँगे तो हंड्रेड आ जाएगा और ये आ जाएगा नाइन मल्टीप्लाई टेन की पावर कितना आएगा भाई, यहाँ पे ये होगा बच्चों थ्री न्यूटन पर कूलाम, ठीक है। पर पॉइंट सी पर अगर आप ये देखें E one E to दोनों एक दूसरे से 120 का एंगल बनाते हुए दोनों लग रहे हैं, तो ये आपका आ जाएगा E one square plus E two square plus two E one E two cos one twenty, ठीक है, क्योंकि दोनों Electric Field किस पे हैं, 120 डिग्री के एंगल पर हैं। तो ये आ जाएगा E1 की वैल्यू क्या होगी, अगर हम इसे कुछ टाइम के लिए अगर मैं इसको E मान लूं, थोड़ा सॉल्यूशन में इजी रहेगा, ठीक है, तो हम यहाँ डायरेक्ट वैल्यू थोड़ा पुट कर लेंगे, तो आ गया E square plus E square plus two E square cos one twenty minus के वन अपॉन टू, तो क्या हो जाएगा under root two E square minus E square, तो इज इक्वल टू आपका अंडर रूट ई स्क्वायर और ये आ गया बच्चों ई। ई की वैल्यू क्या है, नाइन मल्टीप्लाई टेन की पावर थ्री न्यूटन पर कूलाम। तो तीनों पॉइंटों के लिए हमने क्या कर लिया है, तीनों पॉइंटों पर हमने Electric Field फाइंड आउट कर लिया है। अब हम अगर दो, अपना दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, तो दूसरा क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर टू की अगर हम बात करते हैं तो टू में हमें क्या दिया है, calculate the voltage needed to balance an oil drop carrying ten electron. सबसे पहले हम देखेंगे कि हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। तो यहाँ पे हमको एक तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स दिए हैं, n, n is equal to कितना है, टेन, ठीक है। आगे ये जो टेन इलेक्ट्रॉन्स हैं ये कहाँ पे लोकेटेड है, ये कैपेसिटर प्लेट के बीच में रखे हुए हैं, और कैपेसिटर्स के जो प्लेट है उनके बीच की जो डिस्टेंस है d is equal to वो है फाइव एम एम, यानी कि फाइव मल्टीप्लाई टेन की पावर माइनस के थ्री मीटर, ठीक है। अब अगर यहाँ पे हमें एक मास दे रखा है, मास कितना है, थ्री मल्टीप्लाई टेन की पावर माइनस के सिक्सटीन के जी और स्मॉल जी की वैल्यू हमको क्या लेना है? टेन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। हमसे कैलकुलेट करवा रहा है कि वो पोटेंशियल बताइए, ठीक है, निकाल लेंगे। तो अगर कोई इलेक्ट्रॉन किसी कैपेसिटर प्लेट के बीच में रखे हुए हैं और वो बैलेंसिंग मोड में अगर हैं तो वहां पे आपका जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है यानी कि ई क्यू वो इक्वल होता है एम जी के, ठीक है। अब E is equal to क्या होता है, ई की जगह आप रख सकते हैं V upon D, ठीक है, क्यू की जगह एन ई और ये आपका एम जी। तो यहां से अगर आप V calculate करते हैं तो M G D upon N E, तो आपका इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होगा, electric potential, electric potential V is equal to होगा M की वैल्यू थ्री मल्टीप्लाई टेन की पावर माइनस के सिक्सटीन, G की वैल्यू टेन और D है फाइव मल्टीप्लाई टेन की पावर माइनस के थ्री अपॉन N की वैल्यू क्या है टेन और स्मॉल ई की वैल्यू वन पॉइंट सिक्स टेन की पावर माइनस के नाइनटीन। तो ये टेन से टेन आपका कैंसिल आउट, तो फिफ्टीन अपॉन वन पॉइंट सिक्स, ऊपर भी टेन की पावर माइनस के नाइनटीन आएगा क्योंकि माइनस सिक्सटीन और माइनस थ्री, और अपॉन यहाँ भी टेन की पावर माइनस नाइनटीन, तो ये तो कैंसिल आउट हो गया। तो ये आपका आ जाएगा, अगर पॉइंट आप हटाएंगे वन फिफ्टी अपॉन सिक्सटीन, तो ये आपका करीब करीब नाइन पॉइंट कि वन फोर्टी फोर होगा, वन फोर्टी फोर आपका ये, अ, सिक्स लगभग लगभग नाइन पॉइंट थ्री वोल्ट बार आपका ये क्या होगा, डिवाइड होगा। तो ये आ गया आपका इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, ठीक है, ये आपका क्या आ जाएगा, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल आ जाएगा। तो अप्रोक्सीमेट में नाइन पॉइंट थ्री वोल्ट के आसपास उसका पोटेंशियल होगा, जो कि वो हमको मालूम कर रहा है कि कितने वोल्टेज की नीडेड होगी। तो अप्रोक्सीमेट में नाइन पॉइंट थ्री वोल्ट वोल्टेज की हमें क्या होगी, नीड होगी इस ऑयल ड्रॉप को क्या करने के लिए, बैलेंस करने के लिए, कहां पे, कैपेसिटर प्लेट के बीच में बैलेंस करने के लिए। क्वेश्चन है हमारा कि टू पॉइंट चार्ज है हमारे पास, एक प्लस का वन माइक्रोकूलाम है, एक प्लस का फोर माइक्रोकूलाम है, दोनों थर्टी सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर एक दूसरे से रखे हुए हैं। तो how far from the plus one microcoulomb charge on the line joining the two charge will the net electric field will be zero. कैसे, ये हमें बता रहा है कि ये हमारे पास दो पॉइंट चार्ज हैं, एक तो प्लस का वन माइक्रोकूलाम और दूसरा है कितना, प्लस के फोर माइक्रोकूलाम। दोनों के बीच की डिस्टेंस क्या है, थर्टी सेंटीमीटर है। अब अगर हम ये माने कि भाई ये वन माइक्रोकूलाम से वो ये कह रहा है कि वो कौन सा पॉइंट होगा जहां पर Electric Field क्या हो, जीरो हो, कहां से, प्लस के वन माइक्रोकूलाम से। तो हमने इसको सपोज किया कि यहां से ये एक्स डिस्टेंस पर ये कोई पॉइंट है जहां पर Electric Field क्या होगा, जीरो। तो ये एक्स और आगे अगर आप देखें तो क्या हो जाएगा, थर्टी माइनस एक्स। ये सेंटीमीटर का ही है, अगर आप मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो टेन की पावर माइनस के टू मल्टीप्लाई कर लेंगे। जनरली आप इसे सेंटीमीटर में भी रख सकते हैं क्योंकि यहाँ पे नेट Electric Field ये क्या बता रहा है, जीरो। कि अगर आप इसको एक पॉइंट पी लेकर के चल रहे हैं तो यहाँ पॉइंट पी पर Electric Field क्या है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन जीरो है। तो आप यहाँ लिख सकते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन भाई E is equal to क्या है, जीरो है। तो E is equal to zero यानी कि ये कब जीरो हो सकता है कि जब पॉइंट P पर इन दोनों चार्जेस के द्वारा जो अप्लाई किया गया Electric Field है अगर वो इक्वल हो, यानी कि आपका E1 is equal to क्या हो, E2। ये आप ले सकते हैं one upon four pi epsilon zero Q one upon R one square और one upon four pi epsilon zero और Q two upon R two square. तो आपका one upon four pi epsilon zero से one upon four pi epsilon zero cancel out, Q one की जगह वन माइक्रोकूलाम है तो आप इसको लिख सकते हैं भाई। अगर आप यहाँ देखते हैं कि क्यू वन क्या है, वन माइक्रोकूलाम, चेंज करके लिखोगे तो वन मल्टीप्लाई टेन की पावर माइनस के सिक्स कूलाम। क्यू टू क्या है आपका, फोर माइक्रोकूलाम है, इसे अगर आप सही करके लिखेंगे तो फोर मल्टीप्लाई टेन की पावर माइनस के सिक्स कूलाम। ठीक है बच्चों, यहाँ अगर हम आर वन की बात करें तो आर वन हमने ले लिया है एक्स, ठीक है, are to क्या है, ये आप लेट करके चल रहे हैं तो क्या हो जाएगा थर्टी माइनस एक्स। ठीक है, करें वैल्यू पुट तो वन मल्टीप्लाई टेन की पावर माइनस के six upon x square is equal to four multiply ten की पावर माइनस के six upon thirty minus x का होल स्क्वायर। तो टेन की पावर माइनस सिक्स से टेन की पावर माइनस सिक्स हो गया आपका, one upon x square is equal to four upon thirty minus x का होल स्क्वायर। अगर हम दोनों तरफ से क्या लेते हैं बच्चों, अंडर रूट लेते हैं तो क्या आएगा भाई, दोनों तरफ से अगर आप ये अंडर रूट लेंगे तो यहाँ क्या बचेगा, one upon x is equal to फोर का अगर आप निकालेंगे, रूट निकालेंगे तो फोर का क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा और thirty minus x, cross multiply कर लीजिए, टू एक्स और is equal to thirty minus के एक्स, तो two x plus x is equal to thirty और three x is equal to thirty और एक्स इज इक्वल टू आ जाएगा थर्टी अपॉन थ्री, यानी कि टेन सेंटीमीटर। यानी कि इस प्लस के वन माइक्रोकूलाम से टेन सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर आपका जो नेट Electric Field होगा वो बच्चों जीरो होगा। ठीक है, आगे देखें, एक क्वेश्चन और देख लीजिए Electric Field का। ये वाला क्वेश्चन अगर आप देखें, यहाँ हमें एक इक्विलेटरल ट्रायंगल दे रखा है जिसकी साइड्स क्या है, ए है। तो यहाँ पर ये हमसे पूछना चाह रहा है कि एक तो मैग्नीट्यूड बताइए किसका, Electric Field का, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे दो चार्ज हैं, एक तो प्लस का सिक्स क्यू है, एक माइनस का एट क्यू है। ठीक है, ये दोनों रखे हुए हैं वर्टिक्स बी एंड सी पर एक इक्विलेटरल ट्रायंगल पर। तो हमें एक्सप्रेशन निकालना है तो मैग्नीट्यूड और एक डायरेक्शन किसका, रिजल्टेंट Electric Field का, किस पर, पॉइंट ए पर। इस पॉइंट ए पर हमें रिजल्टेंट Electric Field का हमें क्या निकालना है, एक्सप्रेशन निकालना है। तो सबसे पहले अगर हम फर्स्ट पार्ट को सॉल्व करें तो बच्चों ये जो प्लस का सिक्स माइक्रोकूलाम है इसकी वजह से Electric Field क्या होगा, ई बी ए। अगर मैं आपसे कहूं कि इस ई बी ए की वैल्यू बताइए तो ई बी ए कितना होगा, ई बी ए होगा one upon four pi epsilon zero six Q और डिस्टेंस क्या है, ए स्क्वायर। ठीक है, इतना होगा। अब अगर साथ ही साथ मैं आपसे कहूं कि इस ई ए सी की वैल्यू बता दीजिए तो ई ए सी क्या होगा, one upon four pi epsilon zero और ये आपका एट क्यू, ठीक है, और अपॉन में ए स्क्वायर। हमें तो नेट Electric Field चाहिए, तो दस नेट Electric Field, अब नेट Electric Field क्या होगा, अगर हम नेट Electric Field की बात करें, E is equal to under root E B A square plus E A C square plus two E B A E A C और कॉस वन ट्वेंटी। ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप इसे सॉल्व करेंगे, one upon four pi epsilon zero six Q upon A square का whole square plus one upon four pi epsilon zero eight Q upon A square का whole square plus two multiply one upon four pi epsilon zero six Q upon A square multiply, नीचे हम लिखे ले रहे हैं one upon four pi epsilon zero और eight Q upon A square और कॉस वन ट्वेंटी की वैल्यू ही पुट कर लीजिए बच्चों साथ साथ, तो क्या हो जाएगा माइनस वन अपॉन टू। तो ये टू से तो ये टू आपका कैंसिल आउट हो जाएगा। One upon four pi epsilon zero का होल स्क्वायर है तो वो आप बाहर कॉमन ले सकते हैं, तो one upon four pi epsilon zero भी कॉमन आ जाएगा और आपका वन अपॉन ए स्क्वायर साथ ही साथ क्यू स्क्वायर भी कॉमन आ जाएगा, ए स्क्वायर भी कॉमन आ जाएगा। तो अंडर रूट में सिर्फ क्या बचेगा, अंडर रूट में बचेगा बच्चों यहाँ से सिक्स, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स प्लस यहाँ से बचेगा एट, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, ठीक है, और यहाँ से क्या बचेगा प्लस एट और सिक्स की मल्टीप्लाई फोर्टी एट, ठीक है। तो कितना आ गया आपका one upon four pi epsilon zero Q square upon A square और ये अंडर रूट में आएगा सिक्सटी फोर और थर्टी सिक्स तो हो गया आपका वन हंड्रेड, वन हंड्रेड में से अगर आपका फोर्टी एट जाएगा तो फिफ्टी टू। ये आ गया आपका रिजल्टेंट Electric Field, कहाँ पर, इस पॉइंट ए पर। और अगर आप इस डायरेक्शन की बात करते हैं तो डायरेक्शन आपका निकल जाएगा भाई टेन बीटा, आप ये फर्स्ट पार्ट आपका सॉल्व हो गया। सेकंड पार्ट में डायरेक्शन की बात कर रहा है तो tan beta is equal to क्या होगा, इस वाले ट्राइंगल में अगर आप देखें ये है आपका टेन बीटा। तो टेन बीटा के लिए आप इसमें एक फॉर्मूला होता है हमारा कॉस थीटा और साइन थीटा के टर्म में, तो आप ये ट्राइंगल वाला जो फॉर्मूला आपने इलेवेंथ क्लास में वेक्टर वाले चैप्टर में पढ़ा होगा, वहाँ से आप इसमें टेन बीटा की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो बच्चों ये कुछ क्वेश्चंस थे Electric Field से रिलेटेड, ठीक है। तो क्योंकि यहाँ पे आप आ, ये इजीली फॉर्मूला वहाँ से लगा करके ये भी आप सॉल्व कर पाएंगे। तो Electric Field से रिलेटेड कुछ इस ही टाइप के न्यूमेरिकल्स आपको बोर्ड एग्जाम में मालूम किए जाते हैं। तो इससे आगे बच्चों मिलते हैं अब हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में। हम इलेक्ट्रिक फ्लक्स, Electric Flux का जो टॉपिक है उससे रिलेटेड हम अपने न्यूमेरिकल्स सॉल्व करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो मिलते हैं बच्चों, तब तक के लिए धन्यवाद। अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।